अस्सलाम अलेकुम H3 Vlog में आपको खुशामदीद आज हम comparison और आज हम आपको selfie stick का review बताएंगे जो आज हमने Amazon से order की और बहुत ही quick service और बहुत ही जल्दी हमें receive हुई लेकिन उससे पहले unboxing करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो tools हम use करेंगे unboxing के लिए उनमें एक है scotch की scissor जो के बहुत ही जबरदस quality की है यह हमारे पास है तकरीबर दस साल से और बहुत ही अच्छी quality की है और इसमें आज तक कभी इसकी sharpness में कोई कभी नहीं आई यह M3 brand की है scotch और उसमें उसके बाद हमारे पास एक cutter है जो unboxing के लिए यूज होता है यह है PSI brand का चलें हाए unboxing करते हैं Amazon बहुत ही बैतरीन service है Amazon के उपर जो order मैंने किया था कल आज हमें यह समान रसीव हो गया है बहुत ही fast delivery service है और यह tripod tripod है इसका model है 3110 three way head built in level इसके अंदर level है और यह aluminium का है box के अंदर आपको मिलता है इसके साथ एक pouch cover और इसके बाद बहुत ही light weight है union का tripod और इसके बाद इसमें हम adjustment कर सकते हैं level और इसी के अंदर आपको मिलता है level merger करने के लिए और इस stand के उपर आप लगा सकते हैं DSLR camera और इसके साथ ही हम इसमें चेक करते हैं mobile holder जो के हम यहांपर fit कर सकते हैं mobile holder fit करने के लिए आपको नीचे से इसको hold करना होगा तो उसके बाद आप इसको hold करके tight कर सकते हैं और फिर उसके आप setting कर सकते हैं और आदे कर आप जी आई ओके इसके बाद जब हम इसको चेक करते हैं इसकी quality को और इसको अनमांट करने के लिए यह तीन क्लिप हैं different setting के लिए different height adjustment के लिए जब हम इसको open करते हैं तो हमारे पास यह तीन जो हैं वो level आते हैं first level पे यह आ रहा है जब आप cooking channel या table पर कोई चीज या अपने table पर आप adjust कर रहे हैं तो आपको यह level रख सकते हैं उसके बाद अगर आपको further height चाहिए और maximum height इसकी adjust करने के लिए आपको इसको यहाँ पर lock कर दें और lock करने के बाद यह तीनों legs के जो clips है वो lock करेंगे तो फिर यह stable position में आ जाता है और further इसके बाद इसमें एक और setting भी जो मैं आपको दिखाता हूं बहुत ही light weight है बट कॉलिटी जो है वो इसकी थोड़ी इतनी strong feel नहीं आ रही कि यह कुछ heavy duty इसमें piping use हुई हो इतनी अच्छी इनी quality नहीं आ रही यह इसकी normal position है इस से कम पर भी आप इसको adjust कर सकते हैं अगर आप इसको टेबल पर रखना चाहते हैं minimum level पर तो यह तीनों legs आ आपको इसकी unclip करना पड़ेगा तो उसके बाद आप यहां पर इसको adjust करके और फिर यहां पर unscrew करके इसकी height को further increase कर सकते हैं और यहां पर इसको आप unscrew कर सकते हैं तो यह इस position में तो बहुत stable है लेकिन जब इसकी मैंने maximum length open की है तो यह बिल्कुल से आप इसको चेक कर सकते हैं कि आपको इसको maximum height पर अपने kitchen में और आप vlog के लिए यूज कर सकते हैं लेकिन यह सिर्फ tripod है तो इसको आप as a selfie stick यूज नहीं कर सकते हैं और यह Amazon से हमने order किया था बहुत ही कम price है इसकी बहुत ही ज्यादा यह हमें shipment के साथ 21 दरम का मिला है इसकी actual price जो थी 10 दरम थी और 11 दरम और उसके बाद यह हमें shipment के साथ 20 से 21 दरम का receive हुआ है और very quick delivery service के साथ तो यह था इस ट्राइपोर्ट का review अच्छी quality है ठीक है new video youtube के लिए बहुत light weight है और इसमें यह जो नॉब दी वी है यह adjustment के लिए है कि आप इसको adjust कर सकते हैं थोड़ी सी tight है ताके यह इतनी easily जो है वह move ना हो सके और इस तरह आप इसका angle भी change कर सकते हैं camera का और यह level adjustment के लिए guys आपको यह कैसा लगा आप comments में जरूर हमें बताईएगा इसके बारे में आपको क्या ख्याल है और इसमें अब जो है वो इसके लिए इतना ही है thank you so much जाने से पहले मैं आपको यह बदाना चाहता हूं कि आप अगर इसको order करना चाहते है Amazon से UAE में तो इसका link description में मैं ने दे दिया है और इसके इलावा अगर आप इंडिया पाकिस्तानी यां कहीं पर भी order करना चाहते हैं तो इसका मैं link description में दे देता हूं वहां से आप order कर स सकें और बहुत ही मुनासिब इसकी प्राइज है और quality ठीक है so so इतनी high quality भी नहीं है लेकिन इतनी low quality भी नहीं नियू यूट्यूबर्स के लिए they can use this for for a light use और thank you so much अपने comment से हमें जरूर आगा कीजिएगा